कैसे हो आप लोग? इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडक्शन और silip ring motor के बारे में। इस वीडियो में हम लोग ये जानेंगे कि induction motor का कहाँ उपयोग किया जाता है और silip ring motor का कहाँ उपयोग किया जाता है, आखिरकार इस दोनों मोटर में फ़र्क क्या है, तो इसी के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो आप लोग इस वीडियो को कंटिन्यू देखिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं silip ring motor के बारे में कि आखिर silip ring motor का उपयोग कहाँ किया जाता है और क्यों किया जाता है। तो देखिए, silip ring motor का हम लोग उपयोग उस जगह पे करते हैं जहाँ पे हमें हाई स्टार्टिंग टॉर्क की ज़रूरत होती है, यानी कि शुरुआत में जो हमें ये ताकत जो लगता है वहाँ हमें ज़्यादा शुरुआती ताकत जो हमें ज़्यादा जहाँ ज़्यादा शुरुआती ताकत की ज़रूरत होती है वहाँ पे हम लोग silip ring motor का उपयोग करते हैं। और साथ ही जहाँ जिस चीज़ को हमें धीरे धीरे उखाड़ना हो, जैसे कि हम मोटर में लाइन दिए और कुछ सेकेंड के लिए मोटर जो है वह धीरे धीरे हमारा सिस्टम को घुमाए और उसके बाद कुछ सेकेंड के बाद हमारा सिस्टम को पूरा फुली स्पीड में लाए, या जो भी चीज़ हमारा जो पर प्रेशर लगने वाला है उसके कुछ देर मोटर में लाइन देने के बाद वह फुली प्रेशर पर जाए, वहाँ पे हम लोग ये silip ring motor का उपयोग करते हैं। तो आप लोग तो ये समझ गए कि silip ring motor के हम लोग कहाँ पे उपयोग करते हैं। silip ring motor के देखिए, silip ring motor के ज़्यादातर जो उपयोग होता है वो क्रेन जो होता है या कोई भी चीज़ जहाँ पे भारी उठाना हो वहाँ पे ये silip ring motor का उपयोग किया जाता है। तो अब आप लोग तो ये जान गए कि silip ring motor के हम लोग उपयोग कहाँ करते हैं और silip ring motor का उपयोग क्यों करते हैं। तो silip ring motor के उपयोग क्यों करते हैं वो भी आप समझ गए कि silip ring motor के हम लोग इसलिए उपयोग करते हैं कि हमें किसी भी चीज़ को जो है आसानी से हमें धीरे धीरे उखाड़ना हो, यानी कि धीरे धीरे हमें प्रेशर लगाना हो और हमारा उस सिस्टम का जो है स्टार्टिंग ताकत जो हमारा सिस्टम है वह ज़्यादा लेता हो, वहाँ पे हम लोग ये silip ring motor का उपयोग करते हैं। तो हम बात करते हैं induction motor के बारे में कि induction motor का उपयोग कहाँ किया जाता है। तो देखिए, induction motor का हम लोग उस जगह पे उपयोग करते हैं जहाँ पे हमें स्टार्टिंग टॉर्क जो होती है, यानी कि स्टार्टिंग ताकत जो होती है, वहाँ पे हमें कोई खास ज़्यादा की ज़रूरत नहीं होती है। जैसे कि हम मोटर को स्टार्ट किए तो उसी समय जो जो सिस्टम मोटर के आगे जो लगा हुआ है उस पर स्टार्टिंग में कोई खास ताकत की ज़रूरत नहीं हो, ये वहाँ पे हम लगाते हैं। और साथ ही जहाँ हमें जैसे मोटर में हम लाइन दिए तो मोटर जो है induction motor में होता है क्या कि लाइन देने के बाद कुछ ही सेकेंड के बाद मोटर फुल्ली स्पीड में आ जाता है। तो उस जगह पे हम लगाते हैं जहाँ पे अगर मोटर हमारा कुछ ही सेकेंड के बाद वह सिस्टम के पूरे रन कराने लगे तो वहाँ पे जहाँ कोई दिक्कत नहीं हो उस जगह पे हम लोग ये induction motor का उपयोग करते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग समझ गए होंगे कि induction motor और silip ring motor में कहाँ ये क्या अंतर है और दोनों मोटर को हम लोग कहाँ उपयोग करते हैं। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। channel पे पहली बार आए हो तो channel को subscribe करके notification बेल को दबाकर ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा ताकि हमारे आने वाले हर वीडियो आप तक जरूर पहुंचे।